से पहले हम बात करेंगे mtar टेक्नोलॉजी के बारे में। सो mtar technology की बात करें दो हज़ार इक्कीस के आसपास ये स्टॉक है। सो इस कंपनी में दोस्तों दो बहुत बड़े नेगेटिव न्यूज़ निकल के आए। सो अगर आपके पास ये स्टॉक है या फिर आप फ्रेश बाइंग करने के बारे में सोच रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले। ये जो दो नेगेटिव पॉइंट है दोस्तों, या फिर जो दो नेगेटिव न्यूज़ है दोस्तों, अगर आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा इंक्रीज होता है तो डेफिनेटली फ्यूचर में लॉन्ग टर्म में इस कंपनी को बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें हो सकता है। यहाँ तक कि आप अपने बिजनेस को रन करने के लिए, अपने बिजनेस को चलाने चलाने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें हो सकता है। सो ऐसा क्यों? उसी के साथ साथ अगर आपके पास ये स्टॉक है तो क्या इस न्यूज़ को देख के कि अभी आपको तुरंत ही एग्जिट कर लेना चाहिए, तो उस पॉइंट को भी हम आगे डिस्कस ज़रूर करेंगे। बस सबसे पहले जो दो नेगेटिव पॉइंट है, वो जो दो नेगेटिव न्यूज़ है, इस न्यूज़ को हम स्टेप बाय स्टेप एक एक करके कवर कर लेते हैं। उसमें से पहला न्यूज़ की बात करें तो कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न। सो किसी भी कंपनी के लिए जो शेयर होल्डिंग पैटर्न रहता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, जैसे कि कंपनी के नंबर इंपॉर्टेंट रहता है। और ख़ास करके ऐसे कंपनी के तो शेयर होल्डिंग पैटर्न और भी इंपॉर्टेंट होना चाहिए। क्यों? क्योंकि छोटी कंपनी है, बहुत ही छोटी, ऊपर से अभी अभी बाजार में लिस्टेड हुआ। जब ये कंपनी बाजार में लिस्टेड हुआ था तब जो प्रमोटर के पास होल्डिंग थे कितने, फिफ्टी परसेंट, आप देख पाएंगे फिफ्टी परसेंट, जो कि कॉन्फिडेंस दिलाता था कि चलो एटलीस्ट एटलीस्ट जो कंट्रोलिंग स्टेक है, कंपनी भले छोटी हो और नए हो, फिर भी प्रमोटर के पास फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा स्टेक है। लेकिन एक टाइम पे चार क्वार्टर के बाद उन्होंने सीधा फिफ्टी परसेंट के नीचे आ गए फोर्टी सेवन परसेंट। उसके बाद फिर दो तीन क्वार्टर बाद फोर्टी सेवन से फोर्टी सिक्स, फिर कुछ क्वार्टर के बाद, मतलब फिर एक ही क्वार्टर के बाद सीधा उन्होंने लगभग सात परसेंट के आसपास स्टेक बेचा, फोर्टी सिक्स परसेंट के ऊपर स्टेक रहने वाले सीधा फोर्टी परसेंट के नीचे। और फिर दो क्वार्टर उन्होंने कुछ सेल नहीं किया। आप इस क्वार्टर की बात करें दोस्तों तो जैसे मैं आपको पहले हिंट दे चुका हूँ, क्योंकि उनके प्रमोटर ने इनसाइडर ट्रेडिंग किया था, सेल किया था, तो प्रमोटर के होल्डिंग तो कम होने वाले थे। तो कितना होने वाले थे ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट था। बट इस बार भी देखोगे तो लगभग लगभग दोस्तों दो परसेंट के स्टेक mtar के प्रमोटर ने फिर से हमें डिक्रीज करते हुए देखने को मिला। तो ये कैसे पॉइंट है दोस्तों, एक बहुत बड़े नेगेटिव पॉइंट है। उसी के साथ साथ अगर आप एफ एस को देखोगे तो उन्होंने इस क्वार्टर में थोड़ा सा डिक्री मतलब इंक्रीज किया, बट डी एस को देखोगे जिनमें म्यूचुअल फंड भी आ जाते हैं तो इससे पहले ट्वेंटी एट थे, फिर कम होकर ट्वेंटी फोर, अब इस बार भी कम होकर सीधा सीधा ट्वेंटी परसेंट के भी नीचे, यहाँ तक बोल सकते हो कि नाइनटीन परसेंट के भी नीचे, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पाँच परसेंट स्टेक दोस्तों इस बार डी एस ने बेचा। और उसमें से मैक्सिमम स्टेक किसने खरीदा, तो पब्लिक ने खरीदा। तो एक और एक नेगेटिव पॉइंट, यानी कि सबसे बड़े जो नेगेटिव पॉइंट है दोस्तों वो है दोस्तों प्रमोटर के। जो प्रमोटर एक टाइम पे फिफ्टी परसेंट स्टेक थे आज से ढाई साल पहले, अब वो आपको सीधा थर्टी सेवन परसेंट तक आ चुका है। तो एक बहुत बड़ा मतलब एक नेगेटिव पॉइंट तो ज़रूर है, क्योंकि छोटी कंपनी या छोटी कंपनी में जितना प्रमोटर की होल्डिंग रहेगा और उस होल्डिंग को जितना ज़्यादा वो होल्ड करके रखेंगे उतनी ज़्यादा इन्वेस्टर को कॉन्फिडेंस मिलेगा कि चलो कंपनी को ग्रो करने के लिए वो पूरी तरह से प्रेशर ज़रूर देंगे, पूरा कॉन्फिडेंस लग मतलब पूरा जोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि उनका मैक्सिमम स्टेक उन्हीं के पास है। अगर ये डेटा मान लो अभी कभी तीस परसेंट के नीचे आ जाते हैं, कभी बीस परसेंट के नीचे आ जाता है, तो इनको ज़्यादा इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा अपने बिजनेस को ज़्यादा रन करने के लिए। तो एक छोटा सा एक नेगेटिव पॉइंट तो ज़रूर है कि लगातार छोटी कंपनी में अगर प्रमोटर होल्डिंग डिक्रीज होता है, वो भी इस प्रकार से जो कि दो साल पहले फिफ्टी परसेंट थे, अब सीधा सीधा फोर्टी परसेंट के भी नीचे, तो एक नेगेटिव पॉइंट तो ज़रूर है। उसी के साथ साथ और एक पॉइंट जो कि मैं वो आपको मैं हमेशा बता दूँ कि कुछ कंपनी ऐसे होते हैं जो कि अपने जो जितने भी प्रमोटर के पास स्टेक रहते हैं, मान लो एफ एस जो mtar है उनके प्रमोटर के पास थर्टी सेवन परसेंट स्टेक है, इनमें से भी कुछ परसेंटेज ऐसे स्टेक जो कि वो उन्होंने दूसरे के पास प्लेज रखे थे, कितने, लगभग six point six four percent के आसपास। ये हमने कब देखे थे? लगातार दो क्वार्टर से हम इसी ग्राफ को देख रहे हैं। तो कि इस बार इस दिसंबर क्वार्टर में प्रमोटर ने तो अपना स्टेक बेचा, क्या जो प्लेज वाले डेटा थे क्या उन्होंने फिर से उन्होंने इंक्रीज किया? अगर इंक्रीज किया तो एक बहुत बड़ा नेगेटिव साइन ज़रूर है। सो अगर हम देख लेते हैं तो आप देख सकते हो दोस्तों, एक टाइम पे eight point two seven percent stake थे, फिर कम हो गए सिक्स पॉइंट सिक्स फोर, फिर उन्होंने उतना रखा, पर इस बार सडनली नियर बाय फिर से उन्होंने लगभग लगभग पौने तीन परसेंट के स्टेक उन्होंने फिर से इंक्रीज़ किया प्लेज वाले डेटा में, यानी कि जो पिछले क्वार्टर में six point six four percent के स्टेक थे उनको इंक्रीज़ करके उन्होंने नाइन परसेंट के भी ऊपर कर दिया, जो कि एक और एक बहुत बड़े नेगेटिव पॉइंट ज़रूर है। क्योंकि दोस्तों ये जो प्लेज वाले डेटा है तो ऐसा तो नहीं कि वो टाइम पास के लिए किसी के पास अपने शेयर्स इतनी कीमती चीज़ वो दूसरे के पास प्लेज रखेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये प्लेज रख के वो कुछ तो ज़रूर लेते होंगे ना, तो क्या लेते हैं, वो लोन लेते हैं। अगर आप इसके बैलेंस शीट को देखोगे तो ये जो कंपनी के बैलेंस शीट है, एक टाइम पर सिर्फ सेवनटीन करोड़ के कंपनी के पास कर्जे थे, फिर इंक्रीज होकर नाइन्टी सिक्स, फिर वन फोर्टी थ्री, सीधा भी ढाई सौ करोड़। तो जिस प्रकार के प्लेज वाले डेटा इंक्रीज हुआ, तो माइट भी जब नेक्स्ट जब कंपनी के बैलेंस शीट अपडेट होगा तो शायद से आपको तीन सौ करोड़ के ऊपर भी कंपनी के लॉन्ग टाइम मतलब लॉन्ग टाइम बोरिंग जा सकता है। तो ये कंपनी जो लोन उठाते जा रहे हैं तो किसके द्वारा, तो अपने शेयर्स को दूसरे के पास प्लेज रख के, जो कि ये डेटा हमारे सामने फिर से इंक्रीज हुआ। तो ये दोस्तों ये बहुत बड़े नेगेटिव पॉइंट, और नेगेटिव पॉइंट क्यों? क्योंकि दोस्तों ये प्ले ये जो शेयर्स उन्होंने दूसरे के पास प्लेज रखे हैं तो ऑब्वियसली उनके चलते उन्होंने लोन रिसीव किया होगा, लोन बोरो किया होगा। तो मान लेते आने वाले टाइम में कंपनी को कुछ दिक्कतें आ गई और जिनसे वो लोन उठाए ये, ये शेयर प्लेज रखे, उनको वो ठीक तरह से अपना लोन के जो अमाउंट है इंटरेस्ट के साथ या जो उनके जो प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल के साथ जो इंटरेस्ट लगता है, दोनों वो दे नहीं पाए। तो अगर वो चाहे, जिनके पास ये प्लेज रखे शेयर, वो चाहे तो ओपन मार्केट में भी उन शेयर को वो बेच सकता है। और जब बेचेगा, कुछ परसेंटेज भी बेचेगा तो बहुत बड़ा भूकंप आ सकता है। और जैसे ही न्यूज़ में आएगा कि उन्होंने प्लेज रखे थे, वो लोन दे नहीं पाए, इंटरेस्ट पे नहीं कर पाए, प्रिंसिपल पे नहीं कर पाए, तो जिनके पास ये प्लेज था शेयर उन्होंने सेल कर दिया, एक परसेंट हो, हाफ परसेंट हो, तब और भी जो बड़े बड़े एफ एस डी एस के पास जो होल्डिंग है, ये जो आज भी डी एस के पास नाइनटीन परसेंट, एफ एस के पास ग्यारह परसेंट स्टेक है, दोनों मिला के तीस परसेंट।
तो वो भी अच्छे खासे सेल आउट कर सकते हैं। मैं बहुत दूर की ये बात कर रहा हूँ और हमेशा दोस्तों इन्वेस्टर के लिए बहुत दूर का सोचना पड़ता है, ऐसे नहीं कि कल क्या होगा परसों क्या होगा। तो इसीलिए इस पॉइंट को मैं इसलिए कवर कर रहा हूँ दोस्तों कि ये तीन नेगेटिव पॉइंट बहुत बड़े। एक तो प्रमोटर के पास लगातार स्टेक डिक्रीज हुआ फिफ्टी परसेंट से सीधा वो थर्टी सेवन परसेंट तक आ चुका है। कंपनी के लोन लगातार इंक्रीज हो रहा है और उसी के साथ साथ जो थर्टी सेवन परसेंट स्टेक है उनमें से भी नौ परसेंट के ऊपर स्टेक उन्होंने दूसरे के पास प्लेज रखे हुए हैं, जो कि एक, एक बहुत बड़ा रिस्की पॉइंट तो ज़रूर है। तो इस पॉइंट को दोस्तों मैं इसलिए कवर किया, ये वार्निंग वाले पॉइंट ज़रूर है। तो कोई अगर बहुत बड़े इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हैं mtar टेक्नोलॉजी में, और क्योंकि दोस्तों ये कंपनी अभी अभी लिस्टिंग हुआ तो बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर ऐसे हैं जो कि उन्होंने kpit को देखा होगा, एनजी लॉन लिमिटेड को देखा होगा, बी एस सी लिमिटेड और भी बहुत सारे डेक्सॉन टेक्नोलॉजी ऐसे कंपनी को देखा होगा जिन्होंने तीन साल पाँच साल में कुछ ही अभी अभी बाजार में एंटर किया और बहुत खतरनाक रिटर्न बना के दिया। मतलब हज़ार परसेंट, बारह सौ परसेंट, पंद्रह सौ परसेंट आपने kpit को देखा होगा, एनजी लॉन को देखा होगा, तो उनको भी ऐसा लगता है अभी एक प्लेटफॉर्म में तो हम इनमें बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, ये भी कंपनी तीन साल पाँच साल में जब कमाल की करेंगे तो हमारे रैली तो kpit में छूट चुका है, एनजी लॉन में छूट चुका है, तो ये कमाल की कंपनी इसमें बहुत बड़ा पैसा बन सकता है, जो कि बन सकता है। इसकी चार कोर सेगमेंट है जो कि फ्यूचर ओरिएंटेड है और वाकई मुझे भी बहुत कमाल के लगता है और ये भी कंपनी मेरे पास है। बट कोई अगर बहुत बड़े वेटेज देने के बारे में सोच रहा है, ऐसा सोच रहा है कि अपने पोर्टफोलियो का फिफ्टी परसेंट एलोकेशन इनमें देना चाहता है, वेटेज जिसे आप बोल सकते हो, तो प्लीज़ एक बार इस तीन पॉइंट को आप ज़रूर नोट करके चलना। सो, इन तीनों पॉइंट को कवर करने का मेरा एक ही मकसद था कि कोई बहुत बड़े पैसे लगाने से पहले प्लीज़ ये दो तीन पॉइंट को आप ज़रूर नोट करके चलना। सिर्फ बिजनेस को देख के, फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस को देख के, सिर्फ एक ही चीज़ को देख के मत जाओ। ये जो तीनों रिस्क की पॉइंट है, अगर ये लगातार इंक्रीज होता है तो आने वाले टाइम में कंपनी को और भी ज़्यादा दिक्कतें हो सकता है अपने बिजनेस को रन करने के लिए। तो प्लीज़ इतना कहना चाहूँगा, अगर आप बहुत बड़े पैसे लगाने के बारे में सोच रहे हो तो इन तीनों पॉइंट को बिल्कुल भी मतलब निगलेक्ट तो बिल्कुल भी नहीं करना है। अब जितना हो सके चाहो तो आप डीपली भी स्टडी करके चल सकते हो। हाँ, इस बार जो कंपनी के नंबर आएगा इसके ऊपर भी फोकस होना चाहिए, किस प्रकार के मैंने नंबर तो खराब ही आएंगे बट गाइडेंस क्या दे रहे हैं मैनेजमेंट, उसके ऊपर भी आपका फोकस रहना चाहिए। बट अभी अगर किसी के पास है, किसी ने यहाँ पे बाय किया होगा तो इस अभी के हिसाब से लॉस में निकलने की आपको ज़रूरत नहीं है। आने वाले क्वार्टर में इसी चीज़ को दोबारा आप देखते रहना कि ये और भी इंक्रीज होता है, अगर होता है तो कितना, और लगातार कंपनी के क्वार्टरली नंबर को भी ट्रैक करते रहना, डेली बेसिस पे न्यूज़ को भी देखते रहना कि किस प्रकार की कंपनी बिजनेस एक्सपांड करते रहे, मतलब किस प्रकार की न्यूज़ कंपनी से रिलेटेड आते जा रहे हैं, तो इन पॉइंट के ऊपर भी आपका फोकस होना चाहिए। बस आप ट्रैक ज़रूर करते रहना। देन एक ऐसा स्टॉक एथॉस लिमिटेड, ये कमाल के स्टॉक है, मतलब ऐसे नहीं कि इसमें डेली बेसिस पे तेजी आ रही है इसलिए मैं बोल दूँ कि ये कमाल के स्टॉक है। जैसे कि अगर हम कल के दिन की भी बात करें तो तीन साढ़े तीन परसेंट की तेजी, पाँच दिन में ट्वेंटी सेवन परसेंट, सिक्स मंथ की बात करें सिक्सटी सिक्स परसेंट, एक साल में वन फिफ्टी परसेंट, और पाँच साल की बात करें, पूरे पाँच साल तो नहीं है, तीन जून 2022 से हार्डली डेढ़ साल में कितने? 230 परसेंट। और दोस्तों ऐसे नहीं कि रिटर्न बनने के बाद मैं बोल रहा हूँ, ये रिटर्न बनने से पहले मैंने बोल दिया था यहाँ पे कि चाहो तो इसमें आप इसको कंसिडर कर सकते हो, बिल्कुल भी रिकमेंडेशन नहीं दिया था आज ये स्टॉक, क्योंकि कमाल की कर सकता है, क्योंकि इसके बिजनेस बहुत कमाल के, उसमें अच्छे खासे मार्केट के शेयर भी कैप्चर किया और इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखोगे तो छोटी कंपनी होने के बाद भी अभी भी लिस्टिंग हुआ, उसके बाद भी एफ एस डी एस का बहुत अच्छे खासे होल्डिंग है, तो शायद से कंपनी कमाल की कर सकता है। तो लग्जरी वॉचेस में कंपनी का अच्छे खासे योगदान है और मार्केट शेयर भी अच्छे खासे है। और इस बार तो दिसंबर के क्वार्टर है, सबसे और भी कमाल के आ सकता है, तो उसी उम्मीद से स्टॉक में अच्छे रैली आ रहे हैं। तो अगर एंट्री लेनी है तो मौका कोई नहीं छूटा। अगर अच्छे स्टॉक में टॉप भी बाय करते हो तो टॉप लेवल से भी आपको पाँच सौ छः सौ परसेंट ये आपको रिटर्न मार के दे देगा। बट ब्लाइंड नहीं जाना है, इस बार नंबर आने दो, नंबर शायद हाँ फोर्टीन फेब को कंपनी के नंबर है, चौदह फेब को एक बार नंबर आ जाने देना, उसके बाद नंबर दे के अकॉर्डिंग आप अपना डिसीजन ले सकते हो। बट कंपनी ऐसे है जो कि आपको टेन थाउजेंड की भी वो एक लाख आने वाले टाइम में बना के दे सकता है, बट रिस्क भी उतना ही होगा, क्योंकि जिसमें ज़्यादा रिटर्न बनेगा उसमें रिस्क भी उतना ही होगा। फिर भी अगर आप कोई सोच रहे हो कोई रिस्की स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में जगह देने के लिए।